The power of positive thinking book से ऐसी पांच हैबिट्स के बारे में बात करेंगे जो आपकी लाइफ को पूरी तरह से बदल सकती है। इस बुक पर हमने एक डिटेल वीडियो भी बनाया था जिस पर आपका बहुत प्यार मिला। अगर वो आपने अभी तक नहीं देखी है तो वो भी जरूर देख लें। ऑथर हमें बताते हैं कि हमें कभी भी अपनी प्रॉब्लम्स और ट्रेजेडीज को इग्नोर करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, बल्कि हर सिचुएशन में हमेशा पॉजिटिव सोच और भरोसे के साथ काम करना चाहिए। हम ज्यादातर किसी भी भारी मुसीबत में हार मान लेते हैं, जबकि हम पॉजिटिव रहकर अपनी जिंदगी में आई सभी परेशानियों को संभाल कर खत्म कर सकते हैं। पॉजिटिव सोच एक भरोसा है और एक मेंटल एटीट्यूड है जो हमारे मन के विचारों, शब्दों और तस्वीरों में शामिल होती है। हम सोचते हैं कि हमारे साथ अच्छी चीजें होंगी और हमारे एफर्ट्स के बदले हमें सक्सेस मिलेगी, जबकि सिर्फ सोचने से ये नहीं होता। उसके लिए हमें भरोसा और पॉजिटिव सोच की जरूरत होती है। तो चलिए फिर इस बुक से पांच सबसे जरूरी हैबिट्स के बारे में बात करते हैं। अपने आप पर भरोसा करें। अपनी जिंदगी में सक्सेस पाने के लिए सबसे पहले आपको अपने आप पर भरोसा रखना सीखना होगा। फिर चाहे आप कुछ भी कर रहे हैं उसे भरोसे के साथ करें। किसी भी काम को शुरू करने के लिए आपके पास सेल्फ कॉन्फिडेंस होना चाहिए जो भरोसे से ही आता है। हमें खुद पर और अपनी कैपेबिलिटीज पर भरोसा रखना चाहिए। अपनी पावर्स में हम्बल और सूटेबल भरोसे के बिना हम खुश या सक्सेसफुल नहीं हो सकते हैं। हमें ये पता होना चाहिए कि कम सेल्फ रिस्पेक्ट बहुत ही डिस्गस्टिंग होता है जो आपको अनसक्सेसफुल बनाता है, जबकि एक मजबूत सेल्फ कॉन्फिडेंस के साथ सक्सेसफुल बना जा सकता है। इनसिक्योरिटीज और इनएडिक्वेसी आपकी होप के साथ आती है, जबकि सेल्फ कॉन्फिडेंस से आपको सेल्फ रियलाइजेशन होता है, जिससे आप जिंदगी में सक्सेसफुल बनने के लिए पॉजिटिव सोच के साथ काम करते हैं। इसलिए हमें हमेशा सेल्फ कॉन्फिडेंस के साथ साथ अपने आप पर भरोसा भी रखना चाहिए। हमारी स्ट्रेंथ हमें हमारे सेल्फ कॉन्फिडेंस और will power को कभी भी कम नहीं समझने की ताकत देती है, जिससे आप अपनी जिंदगी में अच्छे फैसले लेने लगते हैं और सक्सेस के रास्ते में आगे बढ़ते हैं। जब आप अपने आप पर भरोसा रखना शुरू कर देते हैं तब आपको जिंदगी में सक्सेसफुल होने से कोई भी नहीं रोक सकता है। फिर उसके बाद आपके सामने कोई भी मुसीबत क्यों ना आ जाए, आप उससे बाहर निकल सकते हैं। एक शांत मन शक्ति को प्रोड्यूस करता है। जब हमारा मन सोचना शुरू करता है तो उस सोच के साथ हमारे सामने कई मुश्किलें भी आती हैं। उन मुश्किलों से बाहर निकलने के लिए हमें अपने मन को शांत रखना होगा, जिसके लिए हमें मन को शांत रखना आना चाहिए। अपने मन को शांत रखने का पहला तरीका यह है कि हमें मन को खाली करने पर लगातार काम करना चाहिए। The power of positive thinking book में ऑथर हमें अपने दिमाग में आने वाली गलत सोच को सही सोच में बदलने के लिए कह रहे हैं। अपनी सोच को पॉजिटिव तरीके से लेने के लिए हमें बुरी चीजों में भी अच्छाई ढूंढने की जरूरत है। हमारी आंखों को अच्छे और बुरे में फर्क करने की काफी समझ होनी चाहिए। अगर हम अच्छे और बुरे में फर्क करना सीख जाते हैं तो इससे हम और ज्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटीज को हासिल करने लगते हैं।
आपकी जिंदगी में कोई ना कोई ऐसा इंसान जरूर होगा जिससे आप अपनी मुश्किलों और अपने दुखों को शेयर करने के बाद आप हल्का महसूस करने लगते हैं। वो वही इंसान होंगे जिन पर आप बहुत भरोसा करते हैं। अगर आपकी जिंदगी में कोई है जिस पर आप भरोसा कर सकते हैं और कुछ शेयर भी कर सकते हैं, वो इंसान आपको और आपके दिमाग को हमेशा शांत रखेगा और एक शांत दिमाग होने से एक पॉजिटिव शक्ति प्रोड्यूस होती है। इसलिए हमेशा अपने दिमाग को नेगेटिव सोच से दूर रखने की कोशिश करें और अपनी जिंदगी में हमेशा एक ऐसा इंसान रखें जिससे आप अपनी सभी चिंताओं और दुखों पर डिस्कशन कर सकें। जब आप मन को शांत रखना सीख जाएं, तब आपके अंदर पॉजिटिव सोच बढ़ने लगेगी, जिससे आप और ज्यादा अच्छी अपॉर्चुनिटीज को हासिल करने लगते हैं। जब अपॉर्चुनिटीज ज्यादा होंगी तो आप अच्छे फैसले लेने के तरीके ढूंढेंगे जो आपकी जिंदगी में एक पॉजिटिव शक्ति प्रोड्यूस करेगी। कंसिस्टेंट एनर्जी हासिल करें। हम जिस तरह से सोचते हैं और महसूस करते हैं, इसका डेफिनेट इफेक्ट इस पर पड़ता है कि हम एक्चुअल में शारीरिक रूप से कैसा महसूस कर रहे हैं। एग्जाम्पल के लिए, अगर आपका दिमाग आपको बताता है कि आप थके हुए हैं, तो आपका बॉडी मैकेनिज्म आपकी मसल्स को एक सच्चाई के रूप में स्वीकार करेगा। इसलिए अगर आपका मन किसी चीज में बहुत ज्यादा इंटरेस्ट रखता है तो आप उस काम पर अपना पूरा ध्यान देकर काम करेंगे। फेथ किसी आइडिया से ही काम करता है। एक्चुअल में ये थॉट डिसिप्लिन का एक सिस्टम है। मन में भरोसे के इमोशन को पूरा करने से ये बॉडी में एनर्जी को बढ़ा सकता है। इसलिए हमेशा कहा जाता है कि मन में पॉजिटिव बातें सोचें और हमेशा अपनी हेल्थ बॉडी से रिलेटेड होपफुल रहने की लगातार कोशिश करें। पॉजिटिव सोच की पावर हमें अपनी ताकत को समझने और महसूस करने के लिए मजबूर करती है। ये हमें सिखाता है कि अगर कोई चीज हमारे अंदर कमजोर है तो वो हम नहीं हैं, बल्कि हमारे ऑब्स्टेकल्स और सिर्फ ऑब्स्टेकल्स हैं। हमें अपनी जिंदगी में आगे बढ़ते रहने के लिए अपने ऑब्स्टेकल्स को दूर करना और लड़ना सीखना चाहिए, जिससे हम अपने डर का सामना कर सकते हैं। भरोसे से काम करके हम लगातार एनर्जी हासिल कर सकते हैं, जिससे हम अपने आप को सक्सेस की तरफ तेजी से बढ़ते हुए देख सकेंगे। प्रार्थना की शक्ति को ट्राई करें। हमें कभी भी किसी बात की चिंता नहीं करनी चाहिए, बल्कि भगवान पर भरोसा करके प्रार्थना करते रहनी चाहिए। सिर्फ भगवान ही आपके लिए काफी है। प्रार्थना करना आपके लिए पनाह का काम करता है। भगवान से जुड़कर हमारा शरीर पॉजिटिव एनर्जी से कम्युनिकेट करता है और आप हल्का महसूस करने लगते हैं, क्योंकि आप धीरे धीरे अपने सभी बर्डन को छोड़ देते हैं। The power of positive thinking में ऑथर कहते हैं कि हमें भगवान की शक्ति में भरोसा करना चाहिए और यही आखिर में हमारी खुशी और सफलता की ओर हमारा गाइडेंस करेंगे। फिजिकल हेल्थ और वेलनेस के एक्सपर्ट भी हमेशा अपने इलाज में प्रार्थना का इस्तेमाल करते हैं। इनर हार्मनी की कमी के कारण डिसेबिलिटी, तनाव और परेशानी पैदा हो सकती है और प्रार्थना शरीर और आत्मा के हार्मोनियस कामकाज को ठीक करने में रिमार्केबल रिजल्ट दिखाती है। इसलिए हमें अपने भगवान पर भरोसा रखना चाहिए, जिससे हमारा शरीर और मन पॉजिटिव एनर्जी से कम्युनिकेट करेगा।
बेस्ट को एक्सपेक्ट करें और इसे पाएं। इस लेसन में ऑथर ने एक ऐसे इंसान की कहानी के बारे में बताया है जिसका बेटा हर काम में फेल हो जाता है, जबकि उस लड़के के पास सब कुछ था। वो एक अच्छे परिवार से था, उसके पास पैसा और एजुकेशनल नॉलेज बहुत अच्छी थी, लेकिन फिर भी वो अनसक्सेसफुल हो रहा था। उस आदमी के बेटे ने बहुत कोशिश की, लेकिन फिर भी उसे सक्सेस नहीं मिल पाती है। लेकिन बाद में उसे अपने अनसक्सेसफुल होने की वजह मिल गई और उसने सही ढंग से फिर से कोशिश की, जिसके बाद उसने सक्सेस को हासिल किया। जब ऑथर ने उस लड़के से उसकी सक्सेस का और उनके अचानक नोटेबल बदलाव का कारण पूछा तो उस यंग लड़के ने जवाब दिया कि एक बहुत ही आसान जवाब ने उनके जीवन को सक्सेसफुल बना दिया। उन्होंने कहा कि एक बहुत ही आसान बात ने सब कुछ अचानक से बदल दिया, और वो आसान बात है भरोसा करना। उन्होंने कहा कि उन्होंने भरोसा करना सीखा, जिससे उन्हें ये पता चला कि जब आप सबसे बुरे की उम्मीद करेंगे तो आपको सबसे बुरा ही मिलेगा, और अगर आप सबसे अच्छे की उम्मीद करेंगे तो आपको सबसे अच्छा मिलेगा। उनकी अचानक सक्सेस का रीजन कुछ खास भी नहीं था। ये इसलिए हुआ क्योंकि उन्होंने दुनिया का सबसे पावरफुल लॉ सीखा था, और वो लॉ था उम्मीद करना सीखना, खुद पर भरोसा करना और उस पर भरोसा करना जो आप करते हैं। आप सोचें कि वो सब कुछ आपको मिले जो आपको सक्सेसफुल बनने में मदद करेगा। जिंदगी में सक्सेसफुल होने के लिए आपको पता होना चाहिए कि आपको सक्सेसफुल होना क्यों है। जब जवाब मिल जाए तो आप अपनी कमियों को सही करने के लिए काम करें, अनसक्सेसफुल से सीखें और हमेशा खुद पर भरोसा बनाए रखें। Thank you दोस्तों, I hope ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। I hope आप समझ गए होंगे कि Positive Thinking की पावर कितनी स्ट्रांग है और आप अपने आप को हमेशा कैसे पॉजिटिव रख सकते हैं। अगर आप इसकी डिटेल वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इमीडिएटली चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और कमेंट भी कर दें। इससे हमारा Motivation कंसिस्टेंटली बढ़ता है।